नमस्कार मित्रो रतन एस्ट्रो वर्ड में आप सभी मित्रो का एक बार फिर से स्वागत है जोतिश की दुनिया में आज हम बढ़ाएंगे अपना अगला कदम और बात करेंगे नवमाश कुंडली की यानि D9 चार्ड नवमाश कुंडली क्या है इसको देखना क्यों आवश्य रख है वाई नवमाश कुंडली is so important and what is its signification तो D9 चार्ड की क्या महतो है और astrology में हम लगन चार्ड के बाद यानि D1 चार्ड के बाद D9 चार्ड को क्यों study करते हैं किस लिए study करते हैं ये लगन चार्ड के किस भाव की in-depth study या deep study कह सकते हैं किस भाव की ये analysis करता है इसके बारे में हम आज के वीडियो में जानेंगे इससे पहले हम बात को आगे बढ़ाएं यदि अभी तक आपने मेरी चैनल को subscribe नहीं किया है तो मेरी आप से request है प्लीज subscribe का button दबा कर मेरी चैनल को subscribe कर ले हमसे जुड़ जाएं साथ ह ताकि जोतिश पर जब भी कोई नया वीडियो मैं upload करूँ तो उसका notification आप तक सबसे पहले पहुँच जाएं एक छोटी सी request आप से और है कभी भी comments में आप अभी भी मैं देखता हूँ मेरे पास बहुत से आते हैं कि वो व्यक्तिकत आपकी जो परेशानिया है या अपनी ज प्रतनशर्गा at the rate gmail.com पर संपर्ग कर सकते हैं उस पर भेज सकते हैं अपने details या फिर आप मेरे whatsapp नंबर 8 4 1 7 2 0 3 2 0 यानि 8 4 1 7 0 2 0 3 2 0 84 1 70 20 320 पर whatsapp के जरीए आप मुझसे संपर्ग कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का विशे और बात करते हैं नवमांश कुंडरी क्या है मित्रो जोदिश में लगन चार्ट जो होता है D1 वो पूरी जोदिश का पूरी एस्ट्रोलोजी का किसी के लिए भी जब हम प्रेडिक्शन करते हैं तो उसका बेस होता है उसका आधार होता है वहाँ पर जो लगन का स्वामी है यानि प्रथम भाव में जो अंक होगा देख प्रथम भाव में जहां एक नंबर लिखा वहाँ जो अंक पड़ा होगा वो बन जाता है आपका लगन और उस लगन का स्वामी कहां बैठा है अथवा उस लगन में कौन से ग्रह बैठे हैं किनकी वहाँ पे दृष्टी संबंध है या वो किसी युती में हैं किसी के साथ ब लव्मांश कुणणली देख़िए एक डिविजनल चार्ट है डि मतलब डिविजन और डि 9 मतलब जब एक साइन को हम वन बाइन नाइन में डिवाइट करते हैं तो हमें मिलता है डि 9 चार्ट देख़िए हर साइन 30 डिगरी का होता है और पूरी कुणडली जो है बारा एक सायन का एक बटा नौ जो डिवीजन है वो है और उसमें देखते हैं कि घ्रहों की प्लेश्मेंट की जो ग्रह लगन में आपके बैठे थे वो नवमांश में कहां पर बैठे हैं कहां पर इस्थित हैं तो d9 चार्ट जो है ये डिवीजनल चार्ट है और ये इंडप स्टड सबसे पहले हम किसी का भी लगन चार्ड देखते हैं तो वहाँ पर जो हमारा लगन का स्वामी है यानि प्रथम भाव में जो अंक है महां पे किसका नंबर आ रहा है आप देख लें उसका और सात्वे भाव के स्वामी का आपस में क्या संबन्ध है वो हम देखते हैं सेवेंथ हाउस का जो लॉर्ड है jn2 बहुम का मालिक वो कहा बैठा है साथी साथ देखे 5th जो है लव और रोमांस का होता है चाइल्ड का होता है उसके वहां से 5th हाउस की और 7th हाउस की relationship क्या है कोई वहां पे अगर milliveG है कोई पाप ग्रह बैठा है उसकी दिश्टी आ रही है या दी सात्वे भाव पे तो परिशानी होगी अब उसी चीज को आगे इंडेप्ट स्टडी करने के लिए फर्दर हम D9 चार्ट यारी नवमांश कुंडली देखते हैं नवमांश कुंडली में तीन ग्रह बहुत महत्पूर्ण हैं जिनमें आपको लगन कुंडली में भी ध्यान देना है और उनकी स्थती को आपको D9 चार्ट में भी ध्यान से देखना है पहला ग्रह है गुरू यानि ब्रहस्पतिदेव जुपिटर मेल या फीमेल किसी की भी कुंडली हो या वो पुरुष हो या इस्तरी हो सबसे पहले आपको गुरु की पोजिशन देखनी है लगन में कहां है और नवमांश में कहां है दूसरे नंबर पर अगर वो पुरुष है जो आपके पास आया है तो आपको देखना है मेल होरोस्कोप में वीनस की इस्तरी कहां है शुक्र क्योंकि वो शादी का भी परिचायक है शुक्र वीनस जो है तो शुक्र की इस्तिति आपको देखनी है और तीसरा ग्रह इंपॉर्टन ग्रह है मंगल अगर कोई इस्तिरी आपके पास आती है तो मंगल मार्स यानि हजबन वो उसकी प्लेस्मेंट कहा है तीन चीजे आप ध्या लाइफ दीनाइन यानि नवमाश टेल्स अबाट दी पार्टनर हजबन और वाइफ बोथ दीनाइन साथ ही साथ आपको क्या बताता है इट टेल्स यू अबाट दा लव रेलेशन्शिप रोमांस बिटरनेस एक्स्टा मेरिटल अफेर्स डाइवोर्स होगा नहीं होगा बह उसके हिसाब से उस व्यक्ति की क्या जीवन की रूप रेखा होगी उसका स्वास्त कैसा होगा उसकी जो फिसकल एपिरेंस है वो कैसी होगी परसनेल्टे कैसी होगी फिसकल ग्रोथ कैसी होगी उसकी स्ट्रेंथ क्या होगी उसकी कमजोरियां वीकनेस क्या होगी जैसे हम डी नाइन चार्ट में ये देखना है कि यहां पर जो लगन का मालिक है एक नंबर जहां पर लिखा है वहां पर प्रथम भाव में कौन सा अंक आ रहा है दी नाइन चार्ट में नवमांश में उसका स्वामी कौन है वो कहां पर बैठा है किस भाव में बैठा है किसके साथ बैठा ह साथी साथ उसके बाद थीक उसके बाद जो सवैंथ हाउस है साथवे भाव का स्वामी आपके नवमानश में कौन है वक कहां पर बैठा है किस ग्रहों के साथ बैठा है उसको देखते हैं साथी साथ आप फिफ्थ हाउस की भी study कर सकते हैं love and romance के लिए कि 5th house और 7th house में आपस में क्या relationship निकल के आ रही है इतनी चीजों से आपको यदि शुब ग्रह बैठे हैं गुरु उच्च का है शुक्र बहुत अच्छा वेल प्लेज है तो समझ लीजे जीवन साथी बहुत अच्छा होगा life जो married life है वैवाहिक जीवन सुखी हो केतू हो शनीदेव हो कोई भी तो समझ जीवन hurdles नहीं हाएंगी उसकी married life में वैवाहिक जीवन इस मूठ चलेगा और एक चीज और है कि लगन कुंडली और नवमाश कुंडली में यदि राशी चंद्रमा से राशी बनती देखी चंद्रमा एक ही राशी का है यानि नवमाश में और उससे पहले लगन चार्ट में तो महारशी पाराशर ने भी ये चीज़ को बताया है कि यदि किसी व्यक्ति की लगन कुंडली में और नवमाश कुंडली में एक ही राशी हो तो वहाँ पर वो जो नवमाश चार्ट होता है वो वरगोतम नवमाश बन जाता है जो वर आशी परिवर्तन नहीं हुआ है तो वो बहुत लकी बहुत भागिशाली इंसान माना जाता है उस व्यक्ति को क्योंकि वो बन जाता है वर्गुत्तम नवमाश तो उस दिशा में वैवाहिक जीवन के बाद उसको बहुत सारा सुख मिलेगा धनसंपदा मानसंमान वैववव ब अनलिसिस है इंडेप्ट अनलिसिस अब यदि यहाँ पर हम नवमाश चार्ट में देखें जैसे कोई आपके पास आए और पूछे भई पंडे जी मेरी बेटी का विवा जल्दी होगा या लेट मैरेज है वैवाहिक जीवन कैसा होगा तो आप जब अनलिसिस करेंगे तो आ आप देख सकते हैं कि जो नवमाश का लगनेश है यानि नवमाश डी नाइन चार्ट का जो लगन का स्वामी है तो उसकी विवा जल्दी होगा अर्ली मेरिज अगर लड़की है तो 18-20 साल की उम्र में 21 साल के अंदर उसका विवा हो जाएगा ऐसी इस्थती में और अगर लड़का है तो मान के चलिए 24-25-26 में एक अर्ली मेरिज हो जाएगी हाला कि अब शेहरों में अर्बन लाइफ में मेरिज बहुत डिले हो रहा है आजकल शादी में विलंब हो रहा है लोग पहले कमाते हैं फिर थोड़ा सा पैसा बचाते हैं उसके बाद 31-32 साल पर जाकर कहीं शादिया हो रही है परन्तु अगर नवमाश कुंडली में किसी लड़के का या लड़की का लगनेश केंदर के भाव में बैठा है तो अरली मेरिज का प्रेडिक्शन आप बहुत आराम से कर सकते हैं अब यदि सब्तम भाव पे शनी की दृष्टी है या शनी बैठे हैं नवमाश में तो लेट मेरिज में डिले होगा बिलकुल देर से विवा होगा लेट मेरिज होगी इसी प्रकार सब्तम भाव के आगे और पीछे के भावो में मेलिफिक ग्रे बैठे हैं तो फिर समझ लीजे शादी नहीं होगी ऐसी स्थती में वह व्यक्ति आविवाहित रहेगा उसके और भी बहुत से कारण है और भी चीजे देख सकते हैं आप लगन चार्ट में और वहाँ पे कौन है लॉड उसका और सेवन्थ हाउस लॉड कौन है उन दोनों का आपस में संबंद क्या मित्र का है शत्रुता है अथवा न्यूट्रल है ये देखना है लगनेश का और सब्तम भाव का जो स्वामी है उसका प्लेस्मेंट क्या कहीं तरिक भाव में तो नहीं है शिक्स ए आपको उस चीज को ध्यान देना है अगर कोई शुब ग्रह है बेनेफिक प्लेनेट सें फर्स्ट हाउस में सेवेंथ हाउस में या उनकी दृष्टी सेवेंथ हाउस पर पड़ रही है किसी शुब ग्रहों की बेनेफिक्स की उस चीज को आपको नोट कर लेना है और एक की राशी में बैठा है यानि प्लैनेट इन डेबिलिटेशन इन डीवन चार्ट and if the same प्लैनेट इन एकसाल्टेशन इन डीवन चार्ट तो वहाँ पर उस ग्रैका नीच भंग हो जाता है और वो बन जाता है नीच भंग राज योग इस पर मैं पॉइंट्स को कहीं नोट करें उसके बाद इस चीज़ को सबजने की कोशिश करें नवमांश कुंडली को क्योंकि कौन से ग्रह आपस में मित्र हैं कौन से ग्रह आपस में शत्रू है किस ग्रह की किस राशी में नीट्रल रहता है या friendly राशी है या उसकी enemy की राशी है इसका ग्यान आपको होना चाहिए तभी आप ये जो तीन important ग्रह मैं आपको बता रहा हूँ जिसको आपको D1 चार्ट और D9 चार्ट में देखना है पहला हो गया ब्रहस्पती गुरू जुपिटर दूसरा है वीनस शुक्र और त पास अपनी कुंडली दिखाने गुरू उसका दीखी कहां पर बैठा है केंदरती पती दोश में तो नहीं है गुरू चंडाल दोश में तो नहीं है नीच के भाव में तो नहीं बैठा है और अगर लगन में बैठा है तो वो नवमान चार्ट में क्या उच्चका है वहां श की position क्या है और Mars की position अगर वो महिला है तो मंगल तो कि Mars husband है एक female की horoscope में तो Mars की position भी आपको देखनी है तीन ग्रहों की position को अगर आपने देख लिया उनका सही से placement किस राशी में हैं किस भाव में हैं ये सब चीज़े बहुत important है ट्राइनल साइंस में पर आप देखते हैं तो पहला भाव केंदर का भी होता है तो पांचवा और नवा भाव ट्राइनल साइंस लगन चार्ट में कौन से ग्रह बैठे हैं और नवमाश में कौन से ग्रह इन ट्राइनल साइंस में हैं सब्तम भाव पर किस किस ग्रह की अच्छी चलेगी शादी के बाद राइस करेगा विदेश जाएगा बहुत सी चीज़े आप डी नाइन चार्ट से नवमान चार्ट से बहुत असानी से बता देंगे या शादी के बाद भी इसके परिस्त्री या परपुरुष संबंध होंगे जी हाँ एक्स्ट्रा मेरिटल ये आप नवमान चार्ट से जान सकते हैं किसी के भी वो व्यक्ति आप से भले ही जूट बोल दे कि नहीं मेरा किसी से कोई संबंध नहीं है पर कुंडली कभी जूट नहीं बोलती ये बात आप समझ ले होरोस्कोप आपकी सच्चाई जो आप है वही चीज आपकी रिफलेक करता है और बताएगा तो इस शीज को देखने के लिए ही हम नवमाश कुंडली की स्टडी करते हैं सेवंध अउस की इंडेप्ट स्टडी detailed study है नवमांश चार्ट D9 और यहाँ पर हमको main 7th house की जो तस्वीर है वो उभर के आती है और उसका व्यक्ति का अगर आप 5th house relationship देखेंगे यानि कि romance, love तो प्यार और romance कैसा रहेगा dry nature का रहेगा उसका life या बहुत अच्छी सुखी वैवाहिक जीवन जाएगा तो 5th house से relationship भी आप देख सकते हैं शादी के बाद का कैसे होगा और अगर position of Venus बहुत अच्छी है, strong है किसी male chart में तो निश्चिती उसकी wife बहुत पैसे वाले घर से आएगी और बहुत अच्छी होगी सब तरह की luxury, शुक्सुदा ये चीज़े लाएगी धनी परिवार से आएगी लड़की तो इस प्रकार की चीज़े नवमांज चार्ट से हम देखते हैं तो आशा है मैंने बहुत एक साधरन तरीके से समझाने का प्रयास किया और मुझे पूरी उमीद है कि नवमांज चार्ट क्यों हम देखते हैं D9 चार्ट, why is it so important for us to see नवमांज तो ये 7th house की detailed study है जो लगन चार्ट का 7th house है यानि partnership का, marriage का, शादी का तो उसमें क्या-क्या देखते हैं मैंने आपको बताया कि इन ग्रहों को मुख्य रूप से देखना चाहिए उनका placement जिससे कि आपको बहुत सारी analysis करने में मदद मिलेगी तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा यदि पसंद आया तो please like का बटन जरूर दबाएं और अपना समय देने के लिए हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इश्वर आपका दिन शुप करे नमस्कार